ये देखिए दोस्तों, ये आम का पौधा लगभग पाँच से छः साल पुराना पेड़ है और कितना अधिक flowering किया हुआ है। ऐसी flowering आपके भी पौधों में हो सकती है यदि आप लगभग डेढ़ से दो महीने पहले प्रोसीजर करते हैं तो।
यदि आप चाहते हो कि आपके भी आम के पौधे में मेरे जैसे आम की flowering बहुत ज़्यादा आए तो एकदम सही जगह पे आप आए हो। आपको इस वीडियो में हम बताएंगे कि आम के पेड़ में या पौधे में अधिक से अधिक flowering कैसे लाई जाती है। यदि आप सोच रहे हो कि जिस टाइम flowering आना स्टार्ट होता है उस टाइम आपको हम बताएंगे उस टाइम के लिए कि कोई छिड़काव कर देने से flowering और बढ़ जाएगी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। केवल flowering के टाइम छिड़काव का फ़ायदा एक हो, एक ही होता है कि यदि हम flowering के टाइम छिड़काव करते हैं तो उस टाइम flowering झड़ता नहीं है, मतलब कि अधिक से अधिक फ्लावर टिकता है और उससे फ्रूट बनता है। लेकिन जब हम यदि दो महीने पहले से ही प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर देते हैं, खाद वाद दे देते हैं, जो भी अभी हम बताएंगे कर देते हैं, तो उस टाइप का flowering जब भी आता है तो उस पर हमको कोई भी छिड़काव करने की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि पहले से उसमें एनर्जी इकट्ठा रहती है, कलेक्ट रहती है, जिससे कि उससे फ्रूटिंग अपने आप बन जाता है और फ्लावर झड़ता नहीं है। इसका प्रिपरेशन हमने दो महीने पहले से ही चालू कर दिया था, तब इस टाइप का flowering आ, आया है। तो चलिए देखते हैं कि दो महीने पहले हमने क्या-क्या किया था कि हमारा flowering इतना अच्छे तरीके से आया है। यदि ये प्रिपरेशन आप भी कर ले गए, अभी टाइम है आपके पास, यदि ऐसा कर ले गए तो आपके भी आम के पौधे में इस टाइप का flowering ज़रूर आएगा और जब flowering अधिक आएगा तो फ्रूटिंग भी बहुत अधिक मात्रा में होगी।
जब रात के टाइम टेम्परेचर कम होता है और दिन के टाइम में तेज़ धूप होती है तो उस समय आम के पौधे में flowering स्टार्ट हो जाती है। अपने भारत में ये लगभग जनवरी से मार्च के महीने में होती है। सबसे पहला काम होता है कि जो आम के पौधे के जड़ के अगल-बगल जितने भी हमारे कूड़ा करकट होंगे उनको साफ़ कर देना है। आम की पत्तियां वैसे फर्टिलाइज़र का काम करती हैं, लेकिन इस टाइप के घास फूस छोटे-मोटे जितने भी होते हैं उनको साफ़ कर देना चाहिए, क्योंकि बिना मतलब के फर्टिलाइज़र को एब्जॉर्ब करते हैं और जो फर्टिलाइज़र आम को मिलना चाहिए वो ये घास फूस लेते रहते हैं। आम के पौधे में प्रॉपर तरीके से flowering आने के लिए सबसे पहला हमारा स्टेप होता है Neem ki khali को पौधों को देना। Neem ki khali पौधे के लिए बायो फर्टिलाइज़र का काम करता है, इसके साथ साथ कीटनाशक का भी काम करता है, जैसे सफ़ेद चींटियाँ, दीमक, फफूंद या जड़ नष्ट करने वाले आदि कीटों से जड़ की सुरक्षा करता है। यदि plant पाँच छः साल का हो तो लगभग छः से सात मुट्ठी नीम का खली दे देने से आसानी से प्लांट उसको एब्जॉर्ब कर लेता है और हमारे प्लांट को उससे ग्रोथ अच्छे तरीके से मिल पाता है। आइए दोस्तों आपको बताते हैं कि Neem ki khali में कौन-कौन से न्यूट्रिएंट पाए जाते हैं जिससे प्लांट अच्छे तरीके से ग्रोथ करता है। जैसे नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, कैल्शियम, ऐसे बहुत सारे मिनरल पाए जाते हैं जिसके कारण पौधे के तने व जड़ मजबूत हो जाते हैं, जिससे पौधा स्वस्थ बना रहता है। इसका कारण यह है कि इन सब मिनरल से क्लोरोफिल बढ़ता है और पौधा स्वस्थ रहता है और flowering भी प्रॉपर तरीके से करता है। और Neem ki khali को मिट्टी में देने के बाद उसको खुरपी की सहायता से अच्छे तरीके से मिट्टी में मिला देने के बाद लगभग कम से कम एक बाल्टी उसको पानी उसके प्लांट के चारों तरफ दे दें, ताकि अच्छे तरीके से मिट्टी में Neem ki khali मिल जाए और आसानी से एब्जॉर्ब हो जाए रूट के द्वारा। Neem ki khali के देने के पंद्रह दिन बाद इतना ही gobar ki khad दूसरे स्टेप के रूप में आम के पौधों को हम देंगे। गोबर की खाद की फर्टिलिटी के बारे में इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जिस प्रकार हम एक ह्यूमन के लिए बैलेंस डाइट दूध होता है, ठीक उसी प्रकार किसी पौधे के लिए बैलेंस डाइट के रूप में गोबर की खाद होती है। गोबर की खाद में लगभग सारे न्यूट्रिएंट पाए जाते हैं और पौधे के लिए काफ़ी सेफ माना जाता है। लेकिन हाँ, एक बात और है कि आप सीधे गोबर को आम के पौधे को ना दें, क्योंकि सीधे गोबर को देंगे तो आम का पौधा सूख सकता है। इसलिए सड़े हुए गोबर की खाद को आम के पौधों को देना चाहिए। जैसा कि आप देख रहे हैं कि सारे गोबर को मैंने आम के पौधे के चारों तरफ फैला दिया है और फैलाने के बाद एक खुरपी की सहायता से पूरा अच्छे तरीके से मिट्टी में उसको मिला दिया है। गोबर की खाद को मिट्टी में अच्छे तरीके से मिलाने के बाद एक बाल्टी पानी भर के उसके चारों तरफ दे देना चाहिए, ताकि गोबर का न्यूट्रिएंट मिट्टी में मिल के रूट तक पहुंच जाए और रूट आसानी से उसके न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब कर सके। आम के flowering को बूस्ट करने के लिए हमारा तीसरा स्टेप केमिकल फर्टिलाइज़र NPK है। इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम होता है। जैसे कोरोना के टाइम में एक बूस्टर डोज देने की बात हो रही है, ठीक उसी प्रकार हमारा NPK भी आम की flowering के लिए एक बूस्टर डोज का काम करता है। इस बूस्टर डोज के रूप में हम NPK को दिसंबर के लास्ट महीने में देंगे, ताकि जैसे ही हमारे जनवरी के टाइम में flowering इनिशिएट हो, उस टाइम ये NPK बूस्ट कर दे हमारी आम के flowering को। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। यदि आपका आम का कोई भी पौधा चार पाँच साल लगाने के बाद भी ग्रोथ नहीं कर रहा है तो इस वीडियो को आप देख सकते हैं। वैज्ञानिकों द्वारा ये प्रूव किया जा चुका है कि नाइट्रोजन आम के flowering को इंड्यूस करता है और आम के पौधे में मेल फीमेल फ्लावर को मेंटेन करता है। यदि नाइट्रोजन आम के पौधे में पर्याप्त मात्रा में मिलता है तो उसमें फीमेल फ्लावर की संख्या अधिक होगी और यदि फीमेल फ्लावर की संख्या अधिक होती है तो आम के पौधे में फ्रूटिंग भी अधिक आता है।
और पोटेशियम न्यूट्रिएंट आम के पौधे में रिप्रोडक्टिव ग्रोथ को प्रमोट करता है। इसके अलावा phosphorus nutrient all over plant को ग्रोथ देता है। NPK को तीन चार मुट्ठी लेकर स्टेम के चारों तरफ बिखेरने के बाद खुरपी की सहायता से उसको मिट्टी में मिलाने के बाद एक बाल्टी पूरा पानी उसको दे दीजिए ताकि अच्छे से रूट एब्जॉर्ब कर ले केमिकल फर्टिलाइज़र को। ये देखिए दोस्तों, लगभग 45 से 50 दिन की मेहनत के बाद ये मेरा आम का पौधा लगभग पाँच से छः साल का है, जो कि कितना अच्छा flowering किया हुआ है। तो आप भी ऐसे प्रोसीजर करके अपने आम के पौधे में flowering ला सकते हैं।